नमस्कार और सुप्रभात दोस्तों। भारत ने एक ऐतिहासिक कदम और बहुत ही सरप्राइजिंग कदम उठाते हुए, जो कि कदम उठाने से दुनिया का लगभग हर देश इस समय घबरा रहा है और हमारे जिन देशों से साथ बहुत बेहतर संबंध हैं वो तो उस कदम को बहुत ही गलत मानते हैं, लेकिन इंडिया ने अपनी कूटनीतिक और अपनी रणनीतिक गतिविधि को पूरा रखने के लिए और अपने राष्ट्रीय हितों, नेशनल इंटरेस्ट जो है उनको फुलफिल रखने के लिए एक अभी हाल में जो हमारे विदेश मंत्री साहब हैं उन्होंने IRAN में एक diplomatic surprise देते हुए जो अभी हाल में Ebrahim Raisi जो वहां के president-elect हुए हैं उनसे एक मीटिंग की। और ये मीटिंग कब हुई, इसका क्या पर्पस था, इस मीटिंग में क्या बातचीत हुई, IRAN का इंडिया के लिए मोटा मोटी क्या इंपॉर्टेंस है, IRAN पे चैलेंजेस क्या हैं और INDIA-Iran में जो रिलेशंस में जो चैलेंजेस हैं उनको कैसे सॉर्ट किया जा सकता है, और IRAN अफगानिस्तान के साथ अफगानिस्तान में जो सिचुएशन है वहां इंडिया की क्या हेल्प कर सकता है, ये सारी बातें मैं करूंगा। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिए EZ डिफेंस की न्यूज है। इसके अलावा कई सारे न्यूज़पेपर्स हैं जिन्होंने इसको कवर किया है। पहले देख लेते हैं UPSC. UPSC ये देखिए मरीजुआना की भी न्यूज है, India Iran pull off diplomatic surprise ये भी है। द हिंदू ने भी इस न्यूज को कवर किया है because it is a very very crucial event. आपको मैं एक चीज और बता दूं कि s jaishankar साहब की IRAN में ये पिछले डेढ़ साल में थर्ड Visit है। इसका मतलब आप समझिए कि IRAN की इंपॉर्टेंस, IRAN के साथ हमारे जो स्ट्रांग रिलेशनशिप है उन्हें बनाए रखना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको एक चीज और बताता हूं कि जो Ebrahim Raisi साहब जो अभी इलेक्ट हुए हैं, उनके इलेक्ट होने के बाद किसी भी अन्य देश की पहली डिप्लोमेटिक Visit है ये। ये एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट कदम है इंडिया की तरफ से अपने IRAN के साथ रिश्तों को सुधारने के लिए, और ये वर्ल्ड को जो वर्ल्ड ऑर्डर है इस समय उनको सिग्नल देने के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कदम है। ये प्रिंट की भी न्यूज है, ये सारी न्यूज है। अब बात करता हूं UPSC की। देखो UPSC में सबसे पहला टॉपिक तो बनता ही है कि India and its neighbourhood relations. Iran directly हमारे साथ नेबरहुड रिलेशंस में नहीं है, लेकिन अफगानिस्तान और पाकिस्तान से जो हमारा बॉर्डर बनता है और वो घूम फिर के IRAN के थ्रू कवर होता है, कांटेक्ट में आता है। और हमने चाबहार पोर्ट जो है उसका मैप में दिखाऊंगा आपको। चाबहार पोर्ट से हम अफगानिस्तान के थ्रू कैसे रिलेशन और कैसे जो ट्रांजिट सिस्टम है उसको बनाना चाहते हैं। इसके अलावा नॉर्थ साउथ जो एक ट्रांजिशन कॉरिडोर है, हम उसकी भी इंटरनेशनल INSTC की बात करते हैं, उसका भी इंपॉर्टेंस है। और ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल जो है, जो BRI project है, उसका कहीं ना कहीं एक छोटा सा काउंटर बैलेंस करने की भी हमने कोशिश की है। तो कहीं ना कहीं इंडिया और उसके नेबरहुड में IRAN के साथ जो रिलेशन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, because Iran Pakistan के साथ बॉर्डर बनाता है और हमेशा चाणक्य जो है कौटिल्य, उन्होंने कहा भी है कि पड़ोसी का जो पड़ोसी है वो आपका घनिष्ठ मित्र होना चाहिए। इसीलिए हमें IRAN के साथ रिश्ते बहुत बेहतर करने ही होंगे। साथ ही साथ हमारे जो इंपोर्ट है, ऑयल का जो कंसर्न है बहुत सारा, वो भी जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे ये सारी चीजें आ जाती हैं। इसके अलावा Bilateral, regional and global groupings, agreements involving India and और अफेक्टिंग इंडियाज इंटरेस्ट। तो हमारे ये सारे इंटरेस्ट पे इंपैक्ट पड़ता है ईरान के साथ जो भी, जैसे यूएस ने काटसा, काउंटरिंग एंटी अमेरिकन ऐसे फुल फॉर्म है काटसा की, मुझे बताइएगा कि क्या फुल फॉर्म है उसकी, एडवर्सरीज ऑफ अमेरिकन की बात आ, की गई है उसमें, तो उसके फुल फॉर्म बताइए। और उससे जो हमारे इंडिया के जो इंटरेस्ट थे वो का इंपैक्ट हो रहे थे, क्योंकि हमारा जितना भी ऑयल इंपोर्ट था हम वहां से बेहतर, और सबसे बड़ी बात थी हम वहां से रुपी में इंपोर्ट करते थे। तो ये जो प्रॉब्लम आ गई ना कि हमें अदर कंट्रीज के साथ में हमें डॉलर या अदर जो करेंसीज थी आईएमएफ की, उनके अंतर्गत हमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना पड़ता था। तो ईरान के साथ हमारा रिलेशन था कि हम रुपी और ईरानियन जो भी करेंसी है उसके बीच में एक्सपोर्ट इंपोर्ट करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज आ गया। उसके साथ साथ और भी कई चैलेंजेस हैं जो कि इस तरीके की रीजनल या ग्लोबल ग्रुपिंग से, अभी देखिए जेसीपीओए की बात करता हूं मैं, जेसीपीओ से भी अमेरिका बाहर निकल गया, तो उसके कारण भी ईरान के ऊपर कई सारी इंपैक्ट हैं। तो ये सब चीजें इंडिया के जो हित हैं, भारत के जो हित हैं, उन्हें प्रभावित करता है। इसके साथ साथ ये मैंने आपको एग्जांपल दिया काटसा के डेवलप्ड नेशंस की जो पॉलिसीज हैं उसका इंडिया के जो इंटरेस्ट हैं उन पे क्या इंपैक्ट होता है, तो डायरेक्ट रिलेशन बनता है उसका। UPSC काटसा पे प्री में भी क्वेश्चन पूछ सकती है और मेंस में भी क्वेश्चन पूछ सकती है, क्योंकि काटसा के अंतर्गत केवल ईरान नहीं, रशिया और नॉर्थ कोरिया तीनों के ऊपर से संबंधित सैंक्शन लगाए गए हैं। अब चलते हैं आगे। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये बहुत ही रेयर डिप्लोमेटिक जेस्चर है, क्योंकि Jaishankar साहब पहले हैं, पहली कंट्री है जो इंडिया वहां जाके उनसे मिलके आई है। अब इसके कई सारे इंपॉर्टेंट है। अब देखो, पहली चीज है कि Jaishankar साहब सीधे तेहरान नहीं जा रहे थे, वो मॉस्को जा रहे थे। मॉस्को क्यों जा रहे थे मैं बताऊंगा, पुतिन जी से क्या बातचीत करनी थी उसका टॉपिक मैंने कवर किया है। तो उस रास्ते के दौरान इन्होंने तेहरान में हॉल्ट लिया और उनसे मिलकर, see this is very strategic and smart move, क्योंकि दुनिया को पता है कि हम मॉस्को जा रहे हैं और किसी को नहीं पता हम तेहरान होते हुए आगे। तो दिस इज कॉल्ड डिप्लोमेसी, कि आप देशों को इंपॉर्टेंस, ईरान को हमने बताया कि भाई तुम हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, और वहां जाके उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी हैं उनका जो मैसेज है वो भी दिया, और उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जावेद जरीफ साहब उनसे भी मिले। इसके साथ साथ ये देखिए उन्होंने ट्वीट भी किया है, मेल मुलाकात भी की है। यहाँ पे ये देखिए Ebrahim Raisi जी हैं, ये इनसे मिलके आए हैं। इन्होंने एक लेटर भी दिया है जो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उन्हें दिया था, और उसको कमिटमेंट को स्ट्रेंथन को, जो रिलेशन है उनको स्ट्रेंथ करने की भी बात की गई है। इसके अलावा डिप्लोमेटिक्स जो है उन्होंने एक साफ साफ बोला है कि ये जो विजिट है ईरान और इंडिया के रिलेशंस हैं प्रेसिडेंसी के दौरान वो बेहतर होंगे, बेहतर किए जा सकते हैं, लेकिन आप ये देखिए कि बेहतर करने के साथ साथ हमारे लिए चैलेंजेस क्या हैं।
ये है चाबहार पोर्ट और ये है ग्वादर पोर्ट। ये यहाँ 72 की जगह 172 किलोमीटर आएगा, ध्यान रखिएगा 172 किलोमीटर का डिस्टेंस है। हमने क्या किया अफगानिस्तान के साथ ट्रेड में, क्योंकि पाकिस्तान जो क्या करता है उसका रूल मैं बताता हूं आपको। अफगानिस्तान से सामान भर के तो इंडिया आ सकता है, लेकिन उसी ट्रक में जब वो यहां खाली होता है हम यहां से सामान नहीं भेज सकते। ये पाकिस्तान की पॉलिसी है कि अफगानिस्तान और इंडिया में वो कॉरिडोर देता है कि ठीक है आप सामान का कीजिए लेना देना, लेकिन केवल अफगानिस्तान से इंडिया में सामान आ सकता है, इंडिया से सामान वहां नहीं जाता। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, इसके कारण हमारे जो रिलेशन थे अफगानिस्तान के साथ या हमारे जो ट्रेड था वो नहीं बढ़ पा रहा था। तो इंडिया ने चाबहार पोर्ट के माध्यम से ये एक ट्रेड रूट निकाल लिया जिससे कि हम अफगानिस्तान में जाके ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन इस चाबहार पोर्ट में भी काटसा आने के बाद कई सारे चैलेंजेस आ गए और हम इसको पूरा कंप्लीट नहीं कर पाए, इसमें भी कई दिक्कतें आई। आशा ये की जाती है कि अभी वर्तमान में जो प्रेसिडेंशियल बदली है और हमारे जो रिलेशन बदले हैं, यूएस में जो जो बाइडन जी आए हैं, जो पी फाइव प्लस कंट्रीज कोशिश कर रही हैं ईरान के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़ाने की, उससे ये चाबहार पोर्ट की समस्या जो है सॉर्ट हो जाए। एक और डायग्राम में दिखाता हूं कि ये वो देखिए, ये हमारा प्राइमरी गेटवे था अफगानिस्तान के लिए जो कि जरांज और काबुल में जाता था। इसके साथ साथ हमें ट्रेड अफगानिस्तान के साथ में, ईरान के साथ में भी बढ़ाता था। लेकिन इसके साथ साथ ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं उन्हें भी, उनके लिए भी हमें गेटवे प्रोवाइड करता था। तो हमारी सेंट्रल एशिया की जो पॉलिसी थी, फॉरेन पॉलिसी, उसमें भी ये रास्ता हेल्प करता। तो हमें इसलिए चाबहार पोर्ट की इंपॉर्टेंस हमारे पास बहुत ज्यादा थी। ठीक है, अब बात करते हैं कि क्या बात हुई। सबसे पहली चीज तो है रिज्यूम ऑयल इंपोर्ट्स, जो कि मई 19 में बंद हो गए थे अमेरिका के सैंक्शंस के कारण, और इंडिया अभी भी कॉशियसली वॉच कर रहा है कि यूएस किस तरीके से एक्शन लेगा। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया जेसीपीओए की बात है, और अभी पी फाइव प्लस जो कंट्रीज हैं वो ईरान में जो न्यूक्लियर डील है उसको वापस से फुलफिल करने की कोशिश कर रही है, जिससे कि अमेरिका 2018 में बाहर हो गया था। इसके अलावा चाबहार पोर्ट की भी चर्चा की गई, जिसको कि फुलफिल कैसे किया जाए और कंटिन्यूसली कैसे आगे किया जाए। अफगान सिचुएशन एक बहुत टिपिकल सिचुएशन है जिसके बारे में भी चर्चा हुई, क्योंकि अफगानिस्तान की जो सिक्योरिटी सिचुएशन है वो न केवल भारत के लिए, ईरान के लिए भी चिंता का विषय है। उन्होंने साफ साफ, अभी देखिए Jaishankar साहब की जो विजिट है वो कोइंसाइड हुई है किसके साथ, तालिबान का जो पॉलिटिकल ब्यूरो हेड है वो भी इस समय तेहरान गए हुए हैं, और अफगानिस्तान के जो फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थे यूनुस कानूनी, वो भी वहां गए हैं। तो ऐसा जब कहा गया था, याद है आपको पिछले कुछ लेक्चर्स में मैंने बताया भी था कि कतरी एनवॉय ने कहा था कि भारत तालिबान से बात कर रहा है, और इंडियन जो फॉरेन मिनिस्ट्री उसने साफ साफ कहा था कि मंत्री जी ने, Jaishankar साहब ने बात नहीं की है। लेकिन इस तरीके की जो touch with various stake holders है वो बातचीत चल रही है। तो कहीं ना कहीं इस तेहरान Visit का पर्पस अफगानिस्तान की सिचुएशन को भी बेहतर तरीके से हैंडल करना है। साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जब मास्को जा रहे हैं वो क्यों जा रहे हैं मास्को में, तीन चार चीजें डिस्कस करनी है। पहली तो है कि व्लादिमीर पुतिन साहब जो हैं वो दिल्ली आने वाले हैं इंडिया रशिया की जो एनुअल समिट होती है उसके लिए। उसके साथ साथ ब्रिक्स, ब्रिक्स की समिट जो है इंडिया होस्ट करने वाला, मुझे बताना लास्ट टाइम ब्रिक्स की समिट कब होस्ट हुई थी, किस ईयर में और कहां पे हुई थी इंडिया में। इसके साथ साथ एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ की डिलीवरी की भी बात इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे यहाँ जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। तो ये सारी चीजें इसके लिए उनका पर्पस था वहां पे जाना। अब बात करते हैं थोड़ी प्रमोशन की। स-, सिद्धांत सर ने Personality Development Course लॉन्च किया है फीमेल्स के लिए स्पेशली, और वो सोलह सौ की जगह आठ सौ रुपए का फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है। सिड फिफ्टी जो कूपन कोड है उसको डाल के आप वो ले सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों जय हिंद, जय भारत।